हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं rejaul और आप देख रहे हो crazy asK. और आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से जो आप अपने HP Deskjet 5000 series का अगर आपके पास कोई भी printer है तो आप उसे रीसेट कर सकते हैं। तो देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको यहाँ पे कुछ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे मेरे पास ये जो printer है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसका लाइट ब्लिंक कर रहा है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि जो लाइट ब्लिंक का प्रॉब्लम वो रीसेट करने के बाद सॉल्व हो जाता है और किसी किसी का नहीं होता है। तो वो लोग क्या करते हैं, कमेंट में गाली बकते हैं, बहुत सारे अनाप शनाप बातें कहते हैं। लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि अगर आपके printer को रीसेट करने के बाद भी आपका ये प्रॉब्लम नहीं जाता तो इसका मतलब है आपका हार्डवेयर का इशू है। आपका printer reset होने का मतलब है उसका जो सॉफ्टवेयर है वो रीसेट होता है। जैसे कि अगर आपका फ़ोन में कोई प्रॉब्लम आता है तो और आप उसे रीसेट करते हैं, मतलब उसका सॉफ्टवेयर को रीसेट करते हैं, ना ही कोई हार्डवेयर रीसेट। ठीक है, तो यहाँ पे करके देखिए, अगर आपका फायदा है, अगर आप रीसेट करने के बाद आपका printer सॉल्व हो जाता है तो बहुत अच्छी बात, और अगर नहीं होता है तो आपको जो है वहाँ पे कोई कस्टमर सर्विस वहाँ पे लेके जाना होगा या फिर कोई भी टेक्नीशियन के पास उसके लेके जाना होगा। चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप इसे रीसेट कर सकते हैं। सो, अभी हम इसे रीसेट करेंगे। रीसेट करने के लिए सबसे पहला जो काम आपको करना होगा, आपको इस printer का जो पावर है उसे निकाल लेना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे अपना पावर केबल को यहाँ पे निकाल चुका हूँ, मैंने पावर केबल को निकाल दिया और हमारा printer जो है अभी चालू था वो बंद हो चुका है। बंद होने के बाद आपको यहाँ पे पावर बटन दिख रहा है और यहाँ पे ब्लैक एंड व्हाइट का कॉपी बटन है और आपको तीसरा बटन जो कि ना क्रॉस जो बटन है, आपको तीनों को एक साथ यानी साइमल्टेनियसली प्रेस करके रखना होगा, होल्ड करके। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको करके बताता हूँ। देखिए, तीनों को मैंने प्रेस करके रखे हैं और उस वक्त आपको पावर को लगा देना होगा, यानी आपके printer में आपको पावर दे देना होगा। तो यहाँ पे मैं अपना पावर जो है यहाँ पे दे देता हूँ printer में, और देने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे, यहाँ पे पावर बटन पे देखिए, यहाँ पे पावर बटन पे देखिए, पावर बटन पे लाइट आ चुका है। और इसी तरीके से आपको कुछ देर तक यहाँ पे होल्ड करके रखना होगा, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। आपको 10 से 15 सेकंड तक इसे ऐसे ही होल्ड करके रखना होगा और एक साथ छोड़ देना होगा। देखिए मैंने यहाँ पे छोड़ दिया है और यहाँ पे कोई भी लाइट वो ब्लिंक नहीं कर रहा है। अभी हमें पावर बटन को एक बार प्रेस करके छोड़ना होगा और फिर और एक बार प्रेस करके छोड़ देना होगा और आपका printer का जो लाइट है पावर बटन का वो स्टेबल हो जाएगा। और यहाँ पे आपका printer थोड़ा आवाज़ करेगा, आपको सुनाई दे रहा होगा। और इस वक्त वो क्या करेगा, अपने जो भी सॉफ्टवेयर है उसे अपने आप रीसेट कर लेता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे जो कि ना यहाँ पे थोड़ा सा डिस्प्ले है छोटा सा, वहाँ पे पहले एफ लिखा आ रहा था यानी फॉल्टी टाइप का कुछ चीज़ है, और यहाँ पे अभी ज़ीरो है। अभी ये ऑटोमेटिक रिस्टार्ट हो यानी रीसेट हो जाएगा और इसमें थोड़ा सा टाइम आपको लग सकता है। सो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी लाइट ब्लिंक नहीं कर रहा है और हो सकता है कि आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो मैंने आपको पहले ही कहा है कि एक बार ट्राई करके देखिए, सॉफ्टवेयर करने से या फिर सॉफ्टवेयर रीसेट करने से कोई प्रॉब्लम नहीं होता और ज़्यादातर हमारा प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाता है। सो अभी हम एक काम करेंगे, यहाँ से हमारा कंप्यूटर से हम एक पेज को प्रिंट कर देते हैं, आप यहाँ पर देख पाएंगे, ताकि सब सही काम कर रहे हैं आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे मैंने printer में प्रिंट कमांड दे दिया है। यहाँ पे printer में थोड़ा सा आवाज़ आएगा, पेज प्रिंट होने का आपको पता होगा।
और यहाँ पे देखिए पेज इंसर्ट हो रहा है और प्रिंटिंग का प्रोसेस चालू हो चुका है। तो देखिए पेज हमारा प्रिंट होके बाहर आ रहा है और आप देख सकते हैं प्रिंट बहुत ही अच्छे तरीके से हो रहा है, बहुत कलरफुल प्रिंट हो रहा है। और आप देख सकते हैं हमारा चैनल का लोगो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। चैनल का लोगो को याद करके रखिए, कोई भी हेल्प चाहिए होगा आप कमेंट करके बताइए हमारे चैनल पे आके, मैं आपको पूरी तरीके से हेल्प करूंगा। और नीचे देख सकते हैं भैया यहाँ पे है सब्सक्राइब का बटन, तो सब्सक्राइब का बटन को दबाना होगा, जो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन को दबा दीजिए। और उसके पास में है बेल आइकॉन, तो बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारा सारे नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए। तो दोस्तों यहाँ पे हमने देख लिया कि किस तरीके से आप अपने प्रिंटर को रीसेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 5810 पे दिखाया है, आपके पास 5000 सीरीज का कोई भी प्रिंटर है तो आप उसे रीसेट कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को उसे लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। क्वेश्चन कोई भी डाउट है वो आप जरूर से कमेंट करके बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस करके ऑल ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले कोई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए crazy ask.